हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों वीवो की तरफ से दो नए बजट स्मार्टफोन्स जो आपको मिल जाते हैं दोस्तों। अब आजकल तो बजट बढ़ ही गया सभी स्मार्टफोन्स का, दस हज़ार के बजट में तो आजकल बहुत ही कम लॉन्च होते हैं। तो दस से बीस हज़ार के बजट में दोस्तों ये लॉन्च हुए हैं वीवो का टी टू एक्स और टी टू फाइव जी। दोस्तों दोनों ही फाइव जी स्मार्टफोन्स हैं, लेकिन एक टी टू है और दूसरा टी टू एक्स है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा आपके लिए सबसे बढ़िया कौन सा है। आपको चौदह हज़ार में मिलता है टी टू एक्स और उन्नीस हज़ार का मिलता है टी टू। चलिए देखते हैं दोस्तों टी टू के साथ उन्नीस हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो अनबॉक्स करते ही फ़ोन के बाद यूज़र मैनुअल और एक कवर मिल जाता है सिंपल ट्रांसपेरेंट। इसके बाद आपको ये टाइप सी केबल दी गई है और केबल की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। इसके बाद आपको लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि दोस्तों फोर्टी फोर what का चार्जर है। तो चार्जर इसके साथ आपको चौवालीस वॉट का मिलता है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो चार्जर आपको नॉर्मली मिल जाता है, क्योंकि इतने बजट के अंदर दोस्तों उन्नीस हज़ार में सिक्सटी सेवन what के भी चार्जर देखने को मिलते हैं, अस्सी वॉट के, तो वो चीज़ आपको रेट के हिसाब से इसके साथ तो नॉर्मली देखने को मिलती है। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप जो है अपने पाँच हज़ार कम खर्च करते हैं टी टू एक्स पर, तो उसके साथ आपको चौदह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो फोर्टीन थाउजेंड दोस्तों और उन्नीस हज़ार जो है इन दोनों का प्राइस है। चलिए देखते हैं दोस्तों टी टू एक्स के साथ क्या क्या मिलता है। तो पैकिंग आपको बिल्कुल सेम मिल जाती है, उसी तरीके से कवर मिल जाता है सिंपल ट्रांसपेरेंट यूज़र मैनुअल। इसके बाद दोस्तों एक टाइप सी केबल दी गई है और केबल की क्वालिटी इसके साथ भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, जैसे आपको टी टू फाइव जी के साथ मिलती है वैसे ही T two X five G के साथ दी गई है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, लेकिन दोस्तों इसमें फ़र्क है, ये है एटीन what का चार्जर, तो इसके साथ दिया गया है अट्ठारह वॉट का। अब रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के अंदर आपको चार्जर टी टू एक्स के साथ भी जो है थोड़ा नॉर्मली देखने को मिलता है, क्योंकि चौदह हज़ार में कम से कम फोर्टी फोर what का चार्जर जैसा आपको उन्नीस हज़ार में टी टू एक्स के साथ मिलता है वैसे ही तो होना चाहिए था। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन कुछ इस तरीके से मिलता है। दोस्तों लाइनिंग सारी है अभी वीडियो के अंदर, लेकिन मैं आपको ये जो है इसका एक्चुअल डिज़ाइन दिखा रहा हूँ, जो कि कैमरे के अंदर कई बार कैप्चर नहीं हो पाता। तो आप कलर्स का इफेक्ट जो है दोस्तों डिटेल के अंदर देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से टी टू एक्स का डिज़ाइन आपको मिलता है लेफ्ट साइड पर, और टी टू फाइव जी का डिज़ाइन भी दोस्तों आप देख सकते हैं। इसके अंदर आपको ब्लूइश इफेक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है। इसी के साथ दोस्तों ऑरेंज कलर का इफेक्ट भी इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। दूसरी तरफ टी टू एक्स के अंदर आपको गोल्डन कलर का शेड जो है ज़्यादा दिया गया है, तो कुछ इस तरीके का शेड आपको मिलता है। बाकी रेनबो कलर्स के इफेक्ट जो है दोनों के ही कैमरे के मॉड्यूल के अंदर काफ़ी बढ़िया देखने को मिलते हैं। टी टू एक्स के अंदर थोड़े और ज़्यादा हैं, तो कलर्स जो ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं दोस्तों वो आपको टी टू फाइव जी के अंदर ज़्यादा देखने को मिलते हैं। बाकी आपको दोनों में किसका डिज़ाइन अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे बहुत बड़ा मेजर फ़र्क तो नहीं है, थोड़ा सा कलर का ही फ़र्क है। बाकी क्वालिटी दोनों के अंदर प्लास्टिक के टाइप की मिलती है, तो उस चीज़ के अंदर आपको जो है इतना बड़ा फ़र्क नहीं मिलता जितना जो है इन दोनों के अंदर रेट का फ़र्क है पाँच हज़ार का। तो उस चीज़ को लेकर दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है दोनों के अंदर। टी टू एक्स के अंदर आपको दोस्तों दी गई है I P S display, और डिस्प्ले के अंदर इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी नहीं दिया गया, 120 हर्ट्ज़ तो छोड़िए, सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। दूसरी तरफ दोस्तों टी टू फाइव जी के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। तो चलाने में जो दोस्तों आपको एक्सपीरियंस मिलता है वो टी टू फाइव जी के अंदर थोड़ा और ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है टी टू एक्स से, क्योंकि इसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट थोड़ा ज़्यादा दिया गया है। बाकी दोस्तों उन्नीस हज़ार में वैसे मेरी एक्सपेक्टेशन तो ये थी वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। तो रिफ्रेश रेट का ऑप्शन आप टी टू फाइव जी के अंदर देख सकते हैं, जो आपको टी टू एक्स के अंदर नहीं दिया गया। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कितना फ़र्क है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। बाकी एक्सपीरियंस जो है दोस्तों यूज़ करने का वो आपको ज़्यादा स्मूथ मिलता है टी टू फाइव जी के अंदर ही। बाकी डिस्प्ले के अंदर आपको दोनों के अंदर नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है, थोड़ा वी शेप के अंदर है टी टू एक्स में और यू शेप में टी टू के अंदर। इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया तो मिलती है, लेकिन टी टू फाइव जी के अंदर आपको उन्नीस हज़ार में डिस्प्ले की क्वालिटी और ज़्यादा बढ़िया दी गई है। ऐसा नहीं कि आपको जो है थोड़ा टी टू एक्स के अंदर दिक्कत वगैरह हो जाएगी, ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन क्वालिटी के कंपैरिजन में दोस्तों टी टू फाइव जी जो है ज़्यादा बढ़िया है। इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले और रिफ्रेश रेट भी ज़्यादा है नाइन्टी हर्ट्ज़ का, तो डिस्प्ले की क्वालिटी में आपको फ़र्क मिल जाता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों बिल्कुल सेम है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया, बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है इस तरफ बिल्कुल सेम जगह पर। इसी के साथ दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको जो है पावर के बटन्स मिलते हैं और वॉल्यूम के बटन्स। टी टू एक्स के अंदर आपको फ़र्क ये मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में, और टी टू फाइव जी के अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर दिया गया है। तो इस चीज़ का फ़र्क है, इस चीज़ में टी टू ज़्यादा बढ़िया है। ऊपर से देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है और नॉइज़ कैंसिलेशन माइक मिल जाता है इस जगह। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज आपको दोनों के अंदर बराबर मिल जाती है, six G B, one twenty eight G B. बाकी दोस्तों स्टोरेज जो है फ्री कितनी है वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ, आप देख सकते हैं। तो टी टू एक्स के अंदर थोड़ी सी जो है एम बी थोड़ी सी मतलब पाँच सौ सात सौ एम बी का फ़र्क है, ज़्यादा कोई खास आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता, थोड़ी सी कम कंज्यूम्ड है। बाकी दोस्तों रैम और स्टोरेज दोनों के अंदर सेम है। इसी के साथ दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉयड का थर्टीन वर्जन मिल जाता है, तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर जो है एक जैसी मिल जाती है। तो इस चीज़ को लेकर दोनों काफ़ी बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, और मैं दोनों को जो है एक साथ रीस्टार्ट करता हूँ, देखते हैं किसके अंदर ज़्यादा स्पीड आपको बढ़िया देखने को मिलती है। तो टी टू के अंदर आपको मिलती है पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी, चार्जर ज़्यादा फास्ट मिलता है लेकिन थोड़ी बैटरी कम दी गई है। और टी टू एक्स के अंदर आपको मिल जाती है दोस्तों कम रेट में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप वैसे दोनों के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाएगा, टी टू के अंदर भी बढ़िया मिल जाएगा क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। लेकिन दोस्तों चार्जिंग स्पीड इसके अंदर आपको थोड़ी बढ़िया तो देखने को मिलेगी, लेकिन कम रेट में आपको टी टू एक्स के अंदर आपको बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। चार्जर थोड़ा नॉर्मल तो मिलता है लेकिन इसका प्राइस भी पाँच हज़ार कम है। तो इस चीज़ को लेकर दोस्तों मुझे थोड़ा ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा टी टू एक्स। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के रीस्टार्ट टेस्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ स्पीड, आप देख सकते हैं टी टू एक्स जो है ज़्यादा जल्दी ऑन हो चुका है और इसके अंदर आपको जो है ऑन होने की स्पीड ज़्यादा फास्ट देखने को मिली। वैसे दोस्तों प्रोसेसर आपको टी टू एक्स के अंदर दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स ज़ीरो टू ज़ीरो और टी टू के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव।
कुछ एप्लीकेशंस भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों डे टू डे यूज़ के हिसाब से जो है इन दोनों में ज़्यादा बढ़िया जो है टी टू एक्स है, क्योंकि दोस्तों कम रेट के अंदर इसके अंदर भी आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है टी टू फाइव जी की तरह। और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो स्पीड को लेकर मुझे जो ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना वो टी टू एक्स लग रहा है, क्योंकि कम प्राइस में इसमें भी परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है। टी टू फाइव जी भी बढ़िया, लेकिन इतना बढ़िया नहीं जितना ज़्यादा इसका प्राइस है उन्नीस हज़ार। कैमरे के बारे में बात करें तो दोस्तों नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्लियर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है टी टू फाइव जी के अंदर। इसके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है कम बजट में टी टू एक्स पसंद आया तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल यूज़ के हिसाब से भी सही मिल जाता है। बाकी ज़्यादा बेटर तो टी टू फाइव जी है। इसी के साथ दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको दोनों के अंदर मिलती हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको जो है चौदह हज़ार में टी टू एक्स खरीदना चाहिए या पाँच हज़ार अपना बजट बढ़ा के टी टू फाइव जी खरीदना चाहिए। तो बस दोस्तों अगर आपको फाइव जी फ़ोन खरीदना है तो दोनों ही फाइव जी हैं, तो ये खूबी आपको जो है टी टू एक्स के अंदर भी मिल जाती है कम रेट के अंदर। तो दोस्तों अगर आपको देखिए डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो मैं आपसे यही कहूँगा आप अपने पैसे बचा के टी टू एक्स खरीद लीजिएगा। इसके अंदर भी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है टी टू की तरह, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। थोड़ा सा कलर का ही फ़र्क है, लेकिन दोस्तों इतना बड़ा मेजर फ़र्क नहीं मिलता। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको जो है बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो भी आप टी टू एक्स खरीद लीजिएगा, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप कम पैसों में काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा, पैसे भी पाँच हज़ार बच जाएंगे। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो भी टी टू एक्स ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि कम रेट के अंदर आपको इसके अंदर टी टू की तरह रैम और स्टोरेज दी गई है। और दोस्तों अगर आपको जो है परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो भी मुझे टी टू एक्स ज़्यादा अच्छा लगा। इतना बड़ा फ़र्क आपको नहीं मिलता जितना टी टू फाइव जी के अंदर आपको जो है प्राइस में फ़र्क देखने को मिलता है पाँच हज़ार का। तो वो चीज़ दोस्तों टी टू एक्स के अंदर मुझे ज़्यादा बढ़िया लगी, कम प्राइस में इसके अंदर भी परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए और दोस्तों अगर आपको एमोलेड डिस्प्ले चाहिए तो आप टी टू फाइव जी खरीद सकते हैं। फाइव जी फ़ोन आपको खरीदना है तो भी दोस्तों आप जो है दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। टी टू एक्स ज़्यादा अच्छा है, कम प्राइस में फाइव जी की खूबी इसके अंदर भी आपको मिल जाती है। बाकी टी टू फाइव जी के अंदर आपको ये चीज़ बढ़िया दी गई है दोस्तों कि इसके अंदर आपको जो है कैमरे की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी मिलती है, तो ज़्यादा बढ़िया कैमरे के लिए। और इसी के साथ दोस्तों in display fingerprint scanner AMOLED display के लिए दोस्तों आप टी टू फाइव जी खरीद सकते हैं उन्नीस हज़ार में। बाकी दोस्तों मुझे तो पर्सनली कम रेट में टी टू एक्स ही ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले दोस्तों इसके अंदर नहीं दी गई, लेकिन I P S display काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। बस अगर आपको जो है थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ ही। बाकी तो सारी खूबियाँ दोस्तों इसके अंदर आपको कम रेट में काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती हैं। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल तो मिलता है, लेकिन डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, बैटरी बैकअप भी बढ़िया मिल जाएगा, परफॉर्मेंस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बढ़िया मिलती है, काफ़ी फास्ट चलता है दोस्तों कम रेट के अंदर। रैम और स्टोरेज आपको उतनी ही दी गई है, तो ज़्यादातर चीज़ें दोस्तों इसके अंदर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट काफ़ी बढ़िया है। फाइव जी फ़ोन भी है ये, इस वजह से दोस्तों मुझे तो यही पसंद आया और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा आप टी टू एक्स खरीद लीजिएगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। टी टू फाइव जी बढ़िया तो है, लेकिन मुझे इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। अगर सोलह हज़ार के आसपास प्राइस होता तो मैं आपसे कहता दोस्तों टी टू फाइव जी बढ़िया है, लेकिन दोस्तों इतना ज़्यादा प्राइस है उन्नीस हज़ार, इस वजह से मुझे कम रेट में टी टू एक्स ही पसंद आया। आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।